नमेश्कार दोस्तों मेरा नाम है चारू चौदरी आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे साधरन बाकी और वैदिक गनित की जो बाकी है उसमें क्या अंतर है दोस्तों जिस आपको पता है कि आजकल के सिलेबस जो है बच्चों के तीसरी से दुसरी क्लास में वैदिक गनित वानिवारी है और कई जगे confusion होता है और लोगों के मेरे पास comments आए हैं कि वो Vedic Math से जो और बाकी गुणा भाग जो है वो सीखना चाहते हैं तो हम अपनी पुरानी वीडियो में जो और बाकी भी सीखा चुके हैं तो अभी मैं यहाँ पर इस वीडियो में साधरान बाकी और Vedic Math के द्वारा जो बाकी होती है जो गटाव होता है जो रिण है वो कैसे करते हैं वो मैं आपको समझाओंगी अब दोस्तों यहाँ पर हम एक बार साधरान तरीके से बाकी करके देख लेते हैं हम कैसे करते हैं? चार में साधbles नहीं जाता तो एक यहां एक उधार लेंगे और यहांपर आजाएगा छे तीक है cared 6 यहां रह गयon मैं दो दो 20 मेंibu N没unta पांच नहीं जाता है तो ये तो होती है हमारी साधरन बाकी जो कि आप लोगों को आती ही है अब हम देखेंगे वैदि गनित से बाकी कैसे करते हैं मैं सेम संक्या ही लिख रही हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए दोस्तों वैदी कनित में अगर हमको बाकी करनी होती है तो हमको सबसे पहले परमित्र लेने की जरूत होती है परमित्र क्या होता है जिसे 10 का अधार है यहाँ पर हमको 10 का अधार ही चाहिए होगा तो 10 का अधार है तो 1 का जो परमित्र है वो होगा 9 आठ का परमित्र होगा दो तो इस तरीके से दस में से हम वो संख्या घटा लेंगे जैसे चार का परमित्र हमको निकालना है तो दस में से चार घटा है उसका परमित्र हो जागा छे ठीके अब हम देखते हैं चार में से आठ नहीं जा सकते तो चार में से आठ नहीं जाएंगे तो हम सबसे पहले तो एक अधी केन जो है पास्वाली संख्या को दे देंगे अगर आपने हमारी पहली वीडियो आपको देखनी बहुत जरूरी यह तभी आपको यह concept क्लियर हो पाएगा चार में से आठ हमने घटाने की कोशिश करी तो नहीं गए तो अब हमने क्या क्या एक उधार लिया है तो यहां पर हमने एक अधी केन तो दे दिया अब आठ का परमित्र क्या है आठ का परमित्र है दो ठीके दो जो होगा जो भी इसका परमित्र होगा उसको उपर वाली संख्या को दे देंगे 6 का परमित्र कितना होता है 4 चार में हम तीन उपर वाली जो संख्या उसको जोड़ेंगे तो हो जाएगा 7 चार में से तीन जो है वो इसली जा रहा है तो इसमें हमको कुछ भी नहीं करना है एक तो आप दोस्तों देखिए दोनों के सेम ही आंसर है बस आपको इतना सा करना है कि नीचे वाली जो संख्या है उसका परमित्र निकालना है और उपर वाली संख्या में जोड़ देना है आपको निकाल के उपर वाली संख्या में एड़ कर देना है बस बिलकुल सिंपल सी बात है अगर आपको और भी एक्जामपल चाहिए तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा मैं आपको नेक्स्ट जो वीडियो है उसमें और भी एक्जामपल दे के बता दूंगी तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है और ये आपको वेफ कलन जो है वेफ कलन बोलते हैं इसमें समझ में आया है तो आप जो है लाइक कर सकते हैं और सब्सक्राइब कर सकते हैं धन्यवाद